Hello students, this is doctor Himanshu Ojha, आपका अपना College Kaka. तो भाई बहुत सारे बच्चे कट ऑफ्स के लिए लगातार कह रहे थे और हमने एक पोल भी किया था हमारे कम्युनिटी पोस्ट में, सबसे ज़्यादा बच्चों ने कट ऑफ के लिए कहा। तो भाई आज हम दिल्ली, क्योंकि दिल्ली सबसे फेवरेट बच्चों का रहता है कॉलेज वाइज, एम्स की हमने कट ऑफ्स का ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। तो दिल्ली के जो कॉलेजेस होते हैं वहां पर क्या कट ऑफ्स रहती हैं, कौन-कौन से कॉलेजेस हैं, उसके लिए वीडियो है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि दिल्ली में अगर आपको एडमिशन लेना है और आप दिल्ली से नहीं है, बात को समझिए, दिल्ली के नहीं है, ऑल इंडिया काउंसलिंग यानी दूसरे स्टेट से हैं और दिल्ली में एडमिशन लेना है, तो आपको एमसीसी की ऑल इंडिया काउंसलिंग करवानी होती है। कट ऑफ हाई रहती है, हालांकि दिल्ली की कट ऑफ भी हाई है स्टेट वालों की, बट ऑल इंडिया की कट ऑफ और भी हाई रहती है। जनरली कुछ कॉलेजेस 700 प्लस पर और कुछ 680 के ऊपर ही मिलते हैं। ये रहता है ऑल इंडिया कोटा से। बात करें स्टेट कोटा से, तो जो दिल्ली का बच्चा है जिसके लिए ये वीडियो है, दो तरह से दिल्ली में कॉलेज ले सकता है। एक है du quota और एक है आईपीयू। आईपीयू के फॉर्म्स अभी निकले हुए हैं और वो रजिस्ट्रेशन के लिए होते हैं, काउंसलिंग के लिए होते हैं। नीट एग्जाम होता है लेकिन फॉर्म आपको काउंसलिंग का भरना होता है। डीयू कोटे के लिए एमसीसी ऑल इंडिया काउंसलिंग से ही होता है। दोनों के लिए एलिजिबिलिटी यह है कि आप इलेवन ट्वेल्थ दिल्ली से किए हुए हों। अगर दिल्ली से किया है आपने तो आपके पास du quota मिल जाता है और IPU Quota भी आपको मिल जाता है। बात कर लेते हैं, उससे पहले ध्यान रखिए चैनल सब्सक्राइब रखना है अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। दूसरी चीज यहां से स्टार्ट होने वाली है mamc, AIIMS Delhi already AIIMS में आ गया है। चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो कर लो और लिंक पे जाके Telegram को ज्वाइन करके रखो, कोई वीडियो मिस मत कर दो। अब मैं ये बात बोलता तो हूं लेकिन मैं देखता हूं कि Telegram पे भी उतने लोग देखते ही नहीं है हम जो वीडियोस डालते हैं, क्योंकि लोगों को तो बस लिंक पे ज्वाइन करके भूल जाते हैं। भाई टाइम टू टाइम चेक भी करो वरना बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस मिस हो जाएंगे। अगली बात, <clears throat> जो बच्चों को चाहिए कट ऑफ्स, कि भाई हमको हमारे स्टेट्स की भी कट ऑफ की बात करनी है सर, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आएंगे अब सब यहाँ सर, सर इस स्टेट का भेज दो, सर प्राइवेट का भेज दो, सर गवर्नमेंट का। भाई हमने अपने ऐप पर ऐसा एक प्लान लॉन्च कर दिया है, उस पर भी 75% का डिस्काउंट दिया है। इसी वीडियो के लास्ट में आपको डिटेल बता देंगे, आप परचेस कर लेना और सारी कट ऑफ फीस वगैरह सब आप रख लेना आराम से, कोई वैलिडिटी नहीं है लास्ट तक, यानी कि पूरे साल आपके पास रहेगा। ऐप पे आप चेक कर सकते हैं, वो मैं लास्ट में बता दूंगा। mamc से शुरुआत कर रहे हैं हम, किन बच्चों के लिए du quota, ये जो लिखा है ये दिल्ली कोटा, डीयू कोटे की बात हो रही है भाई, ऑल इंडिया एमसीसी की बात नहीं हो रही है, उसके लिए अलग से हम ऑलरेडी बताते रहते हैं आपको। दिल्ली का बच्चा एमसीसी फॉर्म भरना है क्योंकि du quota भी उसी से होता है एडमिशन। नीट रिजल्ट के बाद उसका फॉर्म आएगा, आईपीयू के ऑलरेडी आ गए हैं, mamc डीयू के अंडर में आता है। अब देखिए लास्ट ईयर की बात करें जनरल में तो भाई 984 रैंक और 686 स्कोर पर हुआ है एडमिशन डीयू कोटे के बच्चे का राउंड वन में। राउंड टू की बात कर ले तो उसी जनरल में 686 ही स्कोर था, बट रैंक 1012 तक पहुंच गया है, ये रहा। उसके बाद तो बची नहीं सीट, क्योंकि अच्छा कॉलेज होता है नहीं बचती है। ऐसे ही ओबीसी की बात करें 4481, डीयू में, लेकिन दिल्ली का बच्चा है और ओबीसी है, 660 स्कोर पे भी उसको mamc मिला है। ऐसे ही 659 स्कोर पे लास्ट ईयर राउंड टू में 4616, अ, रैंक ऑल इंडिया रैंक पे मिला। एससी कैटेगरी में 34,385 यानी कि 591 स्कोर पर मिला और एसटी में 530 तक भी आपको mamc मिला है अगर बच्चा दिल्ली का है, उसने इलेवन ट्वेल्व दिल्ली से किए ये रैंक पे। इसी तरह से राउंड थ्री जब पहुंचा तो 483 तक, इतना नीचे जहां मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को मिलता ही नहीं कॉलेज, mamc तक मिला है 1,25,955, क्योंकि एसटी कैटेगरी की कट ऑफ दिल्ली में बहुत नीचे जाती है जो डीयू वाले बच्चे होते हैं। फिर बोल रहा हूं मैं ऑल इंडिया की बात नहीं कर रहा हूं, ऑल इंडिया की बात हम दूसरे वीडियोस में करते रहते हैं। ये है mamc। फिर बात करते हैं क्या नेक्स्ट है vmmc। अब वर्धमान medical कॉलेज आता तो आईपीयू के अंडर में है भाई, बहुत सारा झोल है, है ना, काउंसलिंग इतनी इजी नहीं है, बहुत सारा झोल है, इसीलिए बच्चे हम पे ट्रस्ट करते हैं क्योंकि हम इतने साल से काउंसलिंग करवा रहे हैं। अब ये सारी चीजें आपको कौन बताए, आईपीयू में vmmc आता है, लेकिन, लेकिन आईपीयू के जो फॉर्म्स निकले हुए हैं उनसे एडमिशन नहीं होगा। आप देखो कितना झोल है इसमें, आता आईपीयू में लेकिन आईपीयू के जो फॉर्म्स निकले हुए हैं उनसे vmmc में एडमिशन नहीं होता। उस फॉर्म से तीन जगह एडमिशन होता है, एक है डॉक्टर बीएसए, एक है ndmc और एक है acms। बस आईपीयू के अंदर आके भी vmmc में अगर एडमिशन चाहिए आपको तो क्या करना है, एमसीसी का ऑल इंडिया काउंसलिंग का ही फॉर्म भरना है, क्योंकि इसे नेशनल लेवल का कॉलेज कहा जाता है। एडमिशन ऑल इंडिया वाले बच्चों का भी एमसीसी की वेबसाइट से ही होगा और दिल्ली के बच्चे का भी एमसीसी की वेबसाइट से होगा। बस दिल्ली वाले को क्या होगा, इलेवन ट्वेल्व दिल्ली से की हुई है, लगेगा Ipu Quota, लेकिन एमसीसी के ही रिजल्ट में वो शो होगा। आईपीयू के फॉर्म्स जो होते हैं वो तीन कॉलेजेस के लिए मैंने ऑलरेडी बता दिया है। तो इसके लिए बच्चा जाएगा, उसको क्या चाहिए, लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग बात करें, राउंड वन 681 स्कोर तक गया था, 1532 रैंक, 1558 रैंक उसी के आसपास 680 जनरल में, ईडब्ल्यूएस में 665 स्कोर तक आ गया था, 3580, बाद में भी इतना ही रहा है। ओबीसी में 654 स्कोर तक आ गया था, 6021 पे भी हुआ है यहाँ पर, बाद में गिरा है क्योंकि सीट्स कम बचती है। आप ये मत सोचना कि गलत लिख दिया है, पहले राउंड में ये होना चाहिए था, फिर ये, फिर ये। पहले राउंड में इतना गया है 6000, उसके बाद में गिरा, और फिर क्योंकि किसी बच्चे की एक सीट रही है और उसने भी यहीं पर आना था और पहले कुछ और कॉलेज ले लिया था, तो इसलिए तो यहाँ पर इतना गया। ऐसे ही 40,581 स्कोर एससी कैटेगरी, बाद में 579 तक आ गया। एसटी कैटेगरी में 517 और बाद में 500 रैंक तक 93,864 रैंक। यानी कि खुद सोच लीजिए, जिस बच्चे को 500 स्कोर पे राउंड थ्री में ये कॉलेज मिला उसी को mamc मिल सकता था। अगर हम लास्ट इसकी बात करें तो देखो इसको mamc मिल गया है तो इसे क्यों नहीं मिला, क्योंकि इसने काउंसलिंग में वो चीज प्रॉपरली नहीं की, उसने उसको उस तरह से नहीं लगाया। जब काउंसलिंग करते हैं दिल्ली वाले बच्चे तो अपनी काउंसलिंग की जो प्रेफरेंस लिस्ट होती है उसमें दोनों लिखना होता है, यानी mamc ऑल इंडिया कोटा से, mamc डीयू अब उसने डीयू लिखना भूल गया होगा, इसलिए उसको कॉलेज नहीं मिला। तभी तो हम लोग काम करते हैं। और हमारी पेड काउंसलिंग अगर आपको चाहिए, व्हाट्सएप नंबर दिखता है 7230005333, केवल पेड काउंसलिंग के लिए नंबर है। व्हाट्सएप करिए और लिख दीजिए नीट पेड काउंसलिंग, हम पूरा ब्रोशर भेज देंगे। अच्छा लगे आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि भाई हम ऑथेंटिक काम करते हैं। हम फ्रॉडर्स की तरह लोग बैठ के ऑफिस खोलने वाले नहीं हैं कि जगह जगह ऑफिस खोल लें और तीन महीने बाद में ऑफिस पे ताला लगाया और निकल गए। हम इतने साल से यहाँ पे काम कर रहे हैं। अगर आपको हमारे साथ जुड़ना है, बहुत नॉमिनल चार्जेस में हम काउंसलिंग करवा रहे हैं। दो प्लान होते हैं, गवर्नमेंट और एक प्राइवेट डीम्ड अब्रॉड सबके लिए। आपको हमारे साथ जुड़ना है, नीट पेड काउंसलिंग अगर चाहिए तो व्हाट्सएप कर दीजिए, हम ब्रोशर भेज देंगे। ये था vmmc. अब बात करते हैं ucms, university college of medical science, ucms। ucms में भी जनरल में 667 स्कोर तक हुआ है, 3000 रैंक गया था 667 के आसपास ही, फिर सेकंड राउंड और 666 पे थर्ड राउंड में आ गया 3256 रैंक। ईडब्ल्यूएस में 6000 रैंक तक गया, 6837, 650 स्कोर, अगेन 650 स्कोर पे ही एंड हो गया। ओबीसी 9071 रैंक, 643 स्कोर, 639, 9885 और लास्ट तक पहुंचते पहुंचते 11906 यानी 636 पे भी एडमिशन हुआ है। एससी कैटेगरी में <clears throat> 562 स्कोर, 54,000 रैंक, 55,000 रैंक पे 560 स्कोर तक भी हुआ। एसटी कैटेगरी 445 और फिर 432 रैंक और फिर 417 तक भी हुआ है, 2 लाख वाला, क्योंकि दिल्ली का रहने वाला एक बच्चा है और एसटी कैटेगरी है तो कट ऑफ नीचे जाती है। तो हमने ये जो बात की है ये डीयू और आईपीयू के कोटे की बात की है जो 11 12 जिन्होंने दिल्ली से किया है, ठीक है, तो उसके लिए ये इस जगह तक पहुंच जाएगा। बाकी बच्चे कंफ्यूज ना हो, जो लेट ज्वाइन करते हैं वीडियो को स्टार्टिंग से देखें। ऑल इंडिया काउंसलिंग में जो बाकी के बच्चे आते हैं उनकी ये कट ऑफ नहीं है, डीयू और आईपीयू से जो बच्चे हैं दिल्ली के हैं, 11 12 दिल्ली से किया है उनके लिए। इसी तरह से lady Hardinge medical college LHMC जिसको हम कहते हैं, यानी कि ये केवल गर्ल्स के लिए है, पहली बात आपको पता हो, ओनली फॉर गर्ल्स, गर्ल्स के लिए कॉलेज है। जो बच्ची, जो लड़की दिल्ली से थी, 11 12 दिल्ली से किया, जनरल कैटेगरी लास्ट ईयर 657 पे उसे lhmc मिला है, 5000 रैंक, 3895 664 स्कोर, 5000 रैंक 657 स्कोर। ऐसे ही ईडब्ल्यूएस 633 स्कोर 12000 रैंक तक और लगभग उसी पे ही ओबीसी 631 स्कोर, बाद में 630 लगभग 13000 रैंक पे। एससी कैटेगरी 71000 रैंक तक मिला है, 541 स्कोर, और एसटी कैटेगरी 436 और फिर 433 स्कोर पे भी, यानी लगभग 1,80,000 रैंक तक। तो ये भाई उन बच्चों के लिए जो दिल्ली से ही पढ़ रहे हैं और 11 12 दिल्ली से किया है, तो ये उनके लिए है।
नेक्स्ट आता है Atal Bihari Vajpayee institute of medical science, जिसको हम ABV भी बोलते हैं। तो सफदरजंग हॉस्पिटल आपने सुना भी है। तो वही इसके साथ क्या है, तो राउंड वन में जनरल का जो बच्चा है 2000 रैंक 675 स्कोर इतना हाई 2000 अगेन 164 675 675 ही रहा। ईडब्ल्यूएस के लिए 650 स्कोर तक आ गया था 6744। ओबीसी में 8591 रैंक जो बाद में गिरा और फिर वापस उतना ही आ गया, 644 स्कोर तक हुआ है। लास्ट ईयर एससी कैटेगरी में सत्तावन हज़ार रैंक के आसपास अठावन हज़ार तक गया है, 557 तक हुआ है। एसटी कैटेगरी में 441 तक, एक लाख चौहत्तर हज़ार रैंक तक ये कॉलेज मिला जो बच्चे ने इलेवन ट्वेल्थ दिल्ली से किया। इसी तरह से डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर, अब ये जो है ये आईपीयू से मिलता है, इसके लिए जो काउंसलिंग है वो भी आईपीयू की होती है, जिसके फॉर्म्स अभी अलग से निकले थे। एग्जाम नीट ही देना होता है, लेकिन ये फॉर्म भरना होता है आईपीयू का, उसकी काउंसलिंग होती है और उससे ये आपको एडमिशन मिलता है। तो आईपीयू से 2000 रैंक 675, 3485, फिर लास्ट में 5000 तक चला गया। फिर स्टे राउंड भी चला वहां पे 7000 तक, 649 तक हुआ यहाँ पे। ईडब्ल्यूएस में 649, 644 तक, 8627। ओबीसी में 629, 629, 624 तक पहुंच गया, लगभग 16000 रैंक तक। एससी कैटेगरी 591 से स्टार्ट होकर के लास्ट में 494 तक भी एडमिशन हुए हैं, यानी एक लाख चौदह हजार रैंक तक। और एसटी कैटेगरी में 516 स्कोर से लेके 422 तक, यानी कि एक लाख अट्ठानवे हजार रैंक तक भी हुए। जो बच्चा दिल्ली से इलेवन ट्वेल्थ किया हुआ है, आईपीयू का फॉर्म उसने अलग से भरा तो उसको यहां पर बेनिफिट मिला है। इसी तरह से ndmc की हम बात कर लें, north Delhi municipal corporation medical college की, तो ndmc में भी आईपीयू से ही आपको एडमिशन मिलता है, जिसके फॉर्म्स अलग से अभी निकले थे उसी से। तो फिर यहां पर बात करें नीट में स्कोर, जनरल में तेईस सौ बासठ से लेकर के लास्ट चौदह हजार तक सिक्स ट्वेंटी एट स्कोर तक हुआ है ndmc में। ईडब्ल्यूएस में सिक्स फोर्टी सिक्स स्कोर आठ हजार लगभग रैंक से चल करके बीस हजार रैंक छह सौ पंद्रह तक हुआ है। ओबीसी के अंदर 624 स्कोर से लेकर के 623 लगभग 16,000 के आसपास ही चला है। एससी कैटेगरी में 564 से लेकर के 531 यानी कि लगभग 80,000 रैंक तक हुआ है। एसटी कैटेगरी जो दिल्ली का बच्चा है, इलेवन ट्वेल्व दिल्ली से किया, उसके एक लाख उन्नीस हजार फोर, फोर एटी नाइन स्कोर से लेकर के फोर एटीन, चार सौ अट्ठारह, दो लाख यहां तक उनको ये कॉलेज मिला। तो भाई ये बात थी ndmc की। अब बात करें दिल्ली में ये सारे गवर्नमेंट कॉलेज हैं, इसके अलावा एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है जिसको हम कहते हैं हमदर्द। तो जामिया हमदर्द एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है, उसकी भी कट ऑफ साढ़े पाँच सौ से ऊपर रहती है जनरल में। मुस्लिम माइनॉरिटी कोटा वालों की लगभग 510 के ऊपर रहती है कट ऑफ। ये डीम्ड यूनिवर्सिटी है, फीस हाई होती है। एक है प्राइवेट बॉडी, लेकिन आर्मी के जो बच्चे हैं उनके लिए वहां पर सीट रिजर्व है, acms हम कहते हैं उसे। प्राइवेट बॉडी इसलिए क्योंकि आर्मी का डिपार्टमेंट उसको चलाता है पूरा acms को, तो फीस थोड़ी सी साढ़े तीन चार लाख रुपए तक, हम कहते हैं चार लाख तक पर ईयर ट्यूशन फी होती है, बहुत ज़्यादा नहीं है। बट acms में जो रहता है, जो राउंड लास्ट ईयर रहा है, इस बार तो आईपीयू के फॉर्म में सीधा सीधा लिखा है क्लियर कट आर्मी के जो बच्चे हैं उनके लिए, ठीक है ना। तो सीट रिजर्व है, छब्बीस हजार रैंक छह सौ पांच स्कोर, अट्ठाईस हजार रैंक छह सौ एक स्कोर, अट्ठाईस हजार रैंक छह सौ एक यहां तक गया है। फिर एससी कैटेगरी में अस्सी हजार रैंक तक मिला है, पाँच सौ तीस स्कोर से लेकर के लास्ट में पाँच सौ स्कोर तक। एसटी कैटेगरी में एक लाख इक्कीस हजार से लेकर के दो लाख चार हजार यानी चार सौ अट्ठारह स्कोर तक। अब आप खुद देख लीजिए, ये टोटल रहा अपना दिल्ली के लिए जो भी कॉलेजेस हैं उनकी हमने इस वीडियो में पूरी बात की है। जिस बच्चे ने दिल्ली से इलेवन ट्वेल्थ किया है उसके लिए सारी बातें हैं। ऑल इंडिया वालों के लिए ऑलरेडी हम अलग-अलग तरह से बात करते रहते हैं। टॉप कॉलेजेस हम लेकर के आए थे, उसमें हमने ऑल इंडिया काउंसलिंग से बात की थी सारी की सारी। अब अगर किसी बच्चे को कट ऑफ चाहिए कि भाई हमको तो government college, MBBS, private, deemed, ऐसे ही bds में गवर्नमेंट, प्राइवेट, डीम्ड और इसी तरह से BAMS में गवर्नमेंट और डीम्ड, प्राइवेट की हमारे पास नहीं, बीएचएमएस में भी गवर्नमेंट और डीम्ड, इनकी अगर हमको कट ऑफ चाहिए, वेटरनरी में भी गवर्नमेंट कॉलेजेस ऑल इंडिया के, केवल स्टेट वाले नहीं, स्टेट वाले तो MBBS bds के अंदर हैं। तो अगर हमको इनकी कट ऑफ जाननी है, जो प्राइवेट डीम्ड कॉलेज है उनकी फीस जाननी है, रैंक वर्सेस स्कोर दो हज़ार तेईस में किस रैंक पे क्या स्कोर था, इसके अलावा कुछ डोमिसाइल रूल और इस तरह का सारा हमने मिलकर के एक बुकलेट या एक प्रोडक्ट बना दिया जिसका प्राइस हमने दो हज़ार रुपये रखा है, लेकिन अभी कुछ दिनों के लिए हमने पचहत्तर परसेंट ऑफ किया हुआ है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, पाँच सौ रुपये के अंदर अंदर चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको हमारे ऐप से ये मिल जाएगा। लेकिन एंड्रॉयड ऐप है, जिनके पास एंड्रॉयड फ़ोन है वो देख सकते हैं, या अपने घर में आप कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन पे आप उसे चला सकते हैं। स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते उसका और ना ही प्रिंट ले सकते हैं। ये हम इसलिए बोल रहे हैं कि बाद में बच्चा हमें ऐसा ना कह दे कि सर हमने तो ये किया था। ई एस आई सी में भी उसमें लिस्ट है सबकी है, कैसे लेना है उसको मैं आपको समझा देता हूँ। तो ये how to purchase our product अगर हम कहें तो आपको सबसे पहले अपने एंड्रॉयड फ़ोन से, आईफोन नहीं एंड्रॉयड फ़ोन से प्ले स्टोर पे जाना है, NEETkakaJEE ऐप डाउनलोड करना है। ऐसा ऐप है, लॉगिन करेंगे और यहाँ आपका नाम लिखा हुआ आएगा, उसमें जाना है आगे आपको टॉप कोर्सेज लिखा हुआ है, यहाँ पे टॉप कोर्सेज पे क्लिक करना है। फिर ऑल कोर्सेज ऊपर लिखा आएगा माय कोर्स, यहाँ ऑल कोर्सेज, ऑल कोर्सेज पे जाइए और स्क्रॉल करिए थोड़ा सा। स्क्रॉल करने पे NEET 2024 काउंसलिंग गाइड लिखा आएगा। ये है वो गाइड, यहाँ पे लिखा है and cut off of NEET 2023, सब कुछ लिखा हुआ है। कट ऑफ तेईस की, ये काउंसलिंग गाइड चौबीस के लिए। आपको इस पे जाना है, व्यू डिटेल, व्यू डेमो और ये ज्वाइन, ज्वाइन वाले पे जाकर के हमको क्लिक करना है। दो हजार रुपए इसका प्राइस है, लेकिन कुछ दिनों के लिए हमने पिचहत्तर परसेंट ऑफ यानी फोर नाइनटी नाइन में किया हुआ है। कट ऑफ मिल जाएगी। मेरे को पहले बताने दो, जल्दबाजी मत करो, सुन लो। सबसे पहले तो इसमें MBBS और bds के गवर्नमेंट प्राइवेट डीम्ड सबकी कट ऑफ है। अगर बात करें BAMS बीएचएमएस की तो गवर्नमेंट और डीम्ड की कट ऑफ है। <clears throat> बात करें नर्सिंग और वेटरनरी की तो केवल गवर्नमेंट की कट ऑफ है, ये आपको पता हो। और नर्सिंग और वेटरनरी में केवल ऑल इंडिया की, स्टेट्स की भी नहीं।
BAMS BHMS में भी ऑल इंडिया की और फिर डीम्ड और प्राइवेट स्टेट्स की नहीं। MBBS bds में ऑल इंडिया भी, स्टेट भी, प्राइवेट, डीम्ड, गवर्नमेंट सबकी है। ये कट ऑफ हैं। अगली चीज कट ऑफ वर्सेस मार्क्स, यानी लास्ट ईयर किस स्कोर पे कितना रहा था, क्योंकि हमारी जो लिस्ट हैं ऐसी देखो लिस्ट आपको मिलेगी जब आप लेंगे, अभी मैं बता दूंगा कैसी लिस्ट मिलेंगी, लगभग एक सैंपल भी दिख जाएगा आपको। तो उसमें ऑल इंडिया रैंक लिखा होगा। अगर स्कोर आपको पता करना है तो उसके लिए हमने एक चार्ट दे दिया किस रैंक पे कितना स्कोर रहा है, आप देख लेंगे, ठीक है। इस तरह से डोमिसाइल रूल अलग अलग स्टेट के आप कौन से रूल में फिट बैठते हैं वो भी देख सकते हैं आप। सर्विस और डिसकंटिन्यूएशन बॉन्ड क्या होता है, MBBS के बाद किस जगह पे कितना बॉन्ड है वो आपको मिल जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट लास्ट हमने लिख दिया यहाँ पे कि क्वेरी सॉल्व नहीं होगी। आपने ये परचेस कर लिया और आप हमसे डाउट्स पूछ रहे हैं, आप कह रहे हैं प्रेफरेंस लिस्ट हमारी बना करके दो, भाई इन सब में ये नहीं है। जिनको प्रेफरेंस लिस्ट और बाकी सारी चीज चाहिए, क्वेरी सॉल्व करनी है, तो फिर NEET paid counselling, NEET paid counselling plan है उसके लिए। ये जो है केवल कट ऑफ्स के लिए एक प्रोडक्ट है पूरा जो आपको यहां पर मिल जाता है, लेकिन इसकी ना तो हम अपनी कोई स्क्रीनशॉट ले पाएंगे ना प्रिंट। ये मैं आपको पहले इसलिए बता रहा हूं, बाद में आपको ऐसा ना लगे कि हमारे साथ चीट हुआ है ना, जो है सामने है। नीट पेड काउंसलिंग आप ले सकते हैं जिसके दो प्लान है, गवर्नमेंट और प्राइवेट प्लान, वो भी इसी में नीचे स्क्रॉल करके आप उसे परचेस कर सकते हैं। अगर क्वेरीज भी पूछनी है पेड काउंसलिंग में परचेस करने के बाद में लास्ट राउंड तक हमारी हेल्प चाहिए, सारे नोटिफिकेशंस भी हम आपको भेजें, आपको चॉइस फिलिंग भी करके दें, तो फिर ये है भाई, इसमें केवल ये। और जो हमारे पेड काउंसलिंग के बच्चे हैं, ऐसा बच्चा जिसने पहले से पेड काउंसलिंग ली हुई है उसे ये परचेस करने की जरूरत ही नहीं है। मतलब जिसने पेड काउंसलिंग ले रखी है उनको हम ये कट ऑफ्स उनके ईमेल आईडी पर भेजते हैं, उनको परचेस करने की जरूरत नहीं है। ये वाली चीज ये हमेशा ध्यान रखें नीट पेड काउंसलिंग वालों के लिए ये चीज फ्री है। तो भाई ये आपको मिल जाएगा। अब ज्वाइन पे जाएंगे, ज्वाइन पे जाएंगे तो ऐसा मोबाइल नंबर लिखने की जगह आएगी, मोबाइल लिखिए, सबमिट करिए। सबमिट करने पे आपके पास में मोबाइल पर इस तरह का एक मैसेज आएगा जिसमें लिंक दिया है, उस लिंक को क्लिक करिए। लिंक को क्लिक करते ही पेमेंट यहाँ पे डिटेल रहेगी, आपका नाम लिखिए, नंबर लिखिए, लिखा है यहाँ पे प्राइस, कोई कूपन कोड नहीं लगाना है, कूपन कोड ऑलरेडी हमने अब आपको डिस्काउंट दे दिया, कूपन कोड लगाने की कोई जरूरत नहीं है, सीधा परचेस पे जाएं, ओके कर दीजिए। बाय करने के बाद आपको कहां क्या देखने को मिलेगा, परचेस कर लिया, अब आपके पास वापस ये खुला है, फिर आप टॉप कोर्सेज में चले जाएं, ठीक है। टॉप कोर्सेज में जाने पर इस बार ऊपर लिखा होगा माय कोर्सेज, इधर माय कोर्सेज पे जाएंगे तो आपको फिर से ये लिखा हुआ मिलेगा जो हमारी काउंसलिंग गाइड है। इस बार यहाँ पे ज्वाइन ऑप्शन नहीं है, व्यू कोर्स ऑप्शन है। व्यू कोर्स पे क्लिक करिए। व्यू कोर्स पे क्लिक करने के बाद ये ऐसा खुल जाएगा। पेड काउंसलिंग वाले बच्चों को ये सब नहीं करना है, उनकी जो ईमेल है उस पर हम ये सारी चीज भेजते हैं। तो जब आपने परचेस कर लिया, जिन जो नॉर्मल बाकी का बच्चा जिसको यही चाहिए बस, MBBS, bds, आयुष, नर्सिंग, ये सब यहां पर लिखा हुआ है, वेटरनरी भी एक लिखा हुआ होगा यहाँ पे। अब आप MBBS में गए तो देखिए NEET domicile counselling rule, domicile rule, score versus rank chart, AIQ college, cut off.
AIIMS cut off, all India government colleges की फीस, स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस की कट ऑफ, ये सब ऐसा फोल्डर है। अब सपोज हमने A I Q college cut off पे गए, हम इस पे क्लिक किया, क्लिक करते ही ऐसी फाइल ओपन होगी। अब अलग अलग है, वहां पे लिखा हुआ जनरल, OBC, EWS, SC, ST, यही पांच, PW नहीं है, ये पांच है। आपको जिस पे भी जाना है, आपने जनरल किया, जनरल, ईडब्ल्यूएस किया, ये ईडब्ल्यूएस की फाइल आपकी खुल जाएगी। जहां कॉलेज का नाम लिखा है, कहाँ कॉलेज है, राउंड वन में, राउंड टू में, राउंड थ्री में और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कितना कितना उसका कट ऑफ गया था, ऑल इंडिया रैंक मैच करना है, स्कोर से देखना है तो हमने चार्ट दिया हुआ है ऑल इंडिया वर्सेस स्कोर, उसको चेक कर लो कहाँ क्या है। <clears throat> ये पूरी ऐसी आपको लिस्ट मिलेगी। ऐसे ही जब आप रैंक वर्सेस स्कोर का देखोगे, देखिए कौन से रैंक पे कितना स्कोर गया था पिछली बार, इस रैंक पे इतना स्कोर था, ये पूरा है चार्ट आपको मिल जाएगा, तो आपको वो भी दिक्कत नहीं आती है। इसके बाद हमको अगर bds की चाहिए, हम bds में चल जाएंगे। नीचे देखिए और क्या क्या है, स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज की कट ऑफ है MBBS bds की, प्राइवेट कॉलेजेस की कट ऑफ है MBBS bds दोनों की ही, डीम्ड कॉलेजेस MBBS bds आयुष यानी BAMS बीएचएमएस सबकी डीम्ड की भी है। क्लिक करेंगे उस पर। अब सपोज प्राइवेट में हम गए और हमने कोई एक प्राइवेट जैसे यूपी का हमने देखा, तो हम यूपी में गए तो ये यूपी के कॉलेजेस दिख जाएंगे। Round one, round two, round three, stray vacancy round में क्या क्या कट ऑफ गई है वो लिखा हुआ आ जाएगा। और लास्ट में है पर ईयर ट्यूशन फी, एक साल की ट्यूशन फी कितनी है उस कॉलेज की वो लिखा हुआ है। हॉस्टल चार्ज नहीं है, डिपेंड करता है, कहीं आप मान के चलें दो से ढाई लाख रुपए आपके एक्स्ट्रा लगेंगे, ये हर साल के मान के चलें, ये ट्यूशन फी है सारी जो लिख रखी है। अब क्या होगा, जो बच्चे ने आज परचेस कर लिया और सपोज करिए कि ये हमारे को दो महीने बाद में फीस अपडेट हो गई, तो हम अपडेटेड फाइल भी यहां अपलोड करते रहेंगे। ये सबसे अच्छी बात है, वैलिडिटी जैसा कुछ भी नहीं है। अभी परचेस करके पूरे साल दिसंबर लास्ट काउंसलिंग पूरी हो जाने तो तब तक आपके ऐप में रहेगा, आप आराम से इसे देख सकते हैं। हमने कहा अपडेट हम करते रहेंगे, जैसे जैसे यहां पर फीस अपडेट होती है हम अपडेट करते रहेंगे। अच्छी चीज ये है आपके लिए। तो भाई ये सारा आपको मिल रहा है यहाँ पर, आप परचेज कर सकते हैं। जो बच्चे बार बार पूछते हैं किसकी कहाँ कितनी कट ऑफ है, पूछने की जरूरत नहीं है, आप सीधा इनको परचेज करिए और अपना देख लीजिए। तो भाई ये होगा। इसी तरह से बाकी की कट ऑफ हमने कहा आयुष की, वेटरनरी की, ये सब यहाँ पे मिल जाएगी। बट फिर बता रहा हूँ, आयुष, वेटरनरी और नर्सिंग में केवल all India cut off government की है। BAMS बीएचएमएस में इसके साथ में डीम्ड की भी कट ऑफ है, बाकी जगह केवल गवर्नमेंट है, ऑल इंडिया है, स्टेट्स की नहीं है। ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूं ये चीजें, ठीक है ना। फिर ये सारी चीज भी आपके सामने है। तो इस तरह से आप परचेस कर सकते हैं। और परचेस करके हमको कोई मैसेज करने की जरूरत नहीं है। अगर नीट पेड काउंसलिंग वाले प्लान परचेस करते हो तो हमें नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे परचेस करने का बताना पड़ता है कि हमने परचेस कर लिया है। इसको परचेस करने के बाद कुछ बताने की जरूरत नहीं, क्योंकि कोई क्वेरी सॉल्व आपकी होगी नहीं। आप सीधा यहाँ पे अपना देख सकते हैं सारी कट ऑफ्स वगैरह। तो भाई जो बच्चा पेड काउंसलिंग में आएगा उसे ये चीज़ फ्री मिलेगी। कुछ दिनों के लिए अब ये फीस चल रही है, इसके बाद फीस डबल होने वाली है। नीट पेड काउंसलिंग हम रिजल्ट, नीट रिजल्ट से पहले पहले ऑलरेडी बंद कर देते हैं। सारी चीज़ें आपको पता है, लास्ट ईयर के आपने वीडियोस देखे हैं। बने रहिए नीट के साथ, बहुत अच्छा स्कोर करिए, अच्छे medical कॉलेज पहुंचिए। All the best for NEET exam, thank you.